ये तो हमारा आंसर है बिना ये चेक करें कि स्टीरियोकेमिस्ट्री क्या होगी। और सेकेंड स्टेप में यहाँ पर एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलिसिस होगा, क्या मिलने वाला है हमें? इनामीन का हम पूरा मैकेनिज्म देख चुके हैं कैसे होती है हाइड्रोलिसिस, तो हमने ये करवाया। सो ये हमें मिलेगा फाइनल प्रोडक्ट, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन एक चीज देखो, यहाँ पर ये भी हमारा एसिमेट्रिक सेंटर है क्योंकि इसके ऊपर चार डिफरेंट ग्रुप लगे हुए हैं। Welcome to J chemistry. So guys, last वाली क्लास में हमने डिस्कस किया था स्टीरियो सेलेक्टिविटी या फिर select, uh, stereochemistry of Michael addition reactions. तो अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो इस वाली वीडियो से ज़्यादा इंपॉर्टेंट पहले वाली वीडियो है, पहले उसको देख लेना। वैसे तो उसका इस वाली वीडियो से कोई लेना देना नहीं है, बट स्टिल वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, सही है। तो अभी स्टार्ट करेंगे हम अपना Aldol रिएक्शन। आज वाले क्लास में ना हम काफ़ी सारे रिएक्शन देखने वाले हैं, वैसे नेम रिएक्शन सारे सारे आपको क्योंकि इनोलेट आता है तो ना आप सबका मैकेनिज्म खुद से लिख सकते हो, रिएक्शन बिना नाम, अगर नाम ना भी पता हो तो भी आप खुद से सॉल्व कर सकते हो, बट स्टिल एक बार देखेंगे और लास्ट में करेंगे ये वाली रिएक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी रिसेंटली आई थिंक जून 2019 में इससे क्वेश्चन पूछा गया था, इस पे लास्ट में आएंगे, पहले देख कर आते हैं Aldol रिएक्शन क्या होती है। तो Aldol रिएक्शन जो है ये एक बीएससी वाले स्टूडेंट को भी पता होती है। अब मुझे ये नहीं याद कि इलेवन ट्वेल्थ वाली बुक में थी या फिर नहीं, बट ये, ये तो पक्का है कि बीएससी वाले स्टूडेंट्स को Aldol रिएक्शन पता होती है। तो क्या होगा इसमें, बहुत ही सिंपल है, हमने इनोलेट पढ़ा है, सही है। अगर मैं आपको ये ना भी बोलूँ कि Aldol रिएक्शन है, इसके बिना भी आप खुद से कर लोगे। कैसे? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पर ये लिखूं, मैंने यहाँ पर लिखा एक एल्डिहाइड, सपोज ये एल्डिहाइड ऐसे, ठीक है, और यहाँ पर मैंने लिख दिया कि कोई बेस ऐड करवा रखा है, हमने कोई बेस ऐड करवा दिया, क्या करवाओगे? अब ये कैसा भी बेस हो उससे फर्क नहीं पड़ता हमें, क्योंकि हमें दिख रहा है कि अगर बेस है ना तो ये इस वाले प्रोटॉन को निकालेगा, इनोलेट बनाएगा। तो पहले बना ये सी एच टू माइनस और ये अपना वैसे का वैसे, इसी को हम कॉन्जुगेशन में जाकर दिखा सकते हैं, इनोलेट आयन बना देंगे, सी एच टू डबल बॉन्ड, ये अपना ओ माइनस आया यहाँ पर और ये आया एच। इसके बाद क्या करवाएंगे, अगर आपको सिर्फ मैं इतना लिख के दिखाऊंगी, हमारे पास ये अपना रिएज, अपना सबस्ट्रेट है, इसमें बेस ऐड करवा रखा है, क्या करवाओगे इसके बाद? इसमें ना कोई और रिएजेंट ऐड नहीं कर रखा, सिर्फ यही है। तो इसके बाद क्या करेंगे हम, क्या रिएक्शन स्टॉप हो जाएगी यहाँ पर? तो रिएक्शन ना स्टॉप नहीं हो सकती है। रीजन क्या है, एक चीज देखो, हमारे पास अगर मैं इसका वन मोल भी ले लूँ, वन इक्विवेलेंट कह लो, फिर वन, वन, वन मोल ले लेते हैं ताकि हम समझ में आए। तो वन मोल का मतलब क्या है, इतने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, है ना, तो बहुत ज्यादा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं। तो मान लो हमने क्या करा, च-, कुछ इसके हाफ या हाफ से ज्यादा इस वाले फॉर्म में आ गए हैं, लेकिन फिर भी रिएक्शन मीडियम में कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स तो ऐसे रहेंगे, न्यूट्रल फॉर्म में रहेंगे अपने, है ना। तो क्या हो सकता है आगे वाले स्टेप में, सिस्टम में ये प्रेजेंट है C H three C H O, तो ये अटैक कर सकता है इसके ऊपर, क्योंकि इलेक्ट्रोफिलिक कार्बन तो है ये, अटैक करेगा यहाँ पर, या आया वापस, तो क्या मिलेगा हमें, C H three O minus, H इसके पास लगा हुआ पहले से, सी एच टू आके लगा इसके ऊपर, एंड देन सी एच ओ, ये हो गया, है ना। जो ये बेस था H प्लस ले गया था यहाँ से, तो हमने क्या करा, मान लो बेस को हमने बी लिख दिया, इस बेस ने क्या करा, यहाँ से H प्लस निकाल लिया, तो हमने ये ऐसे बना दिया। अभी लास्ट स्टेप में H प्लस को निकाला जा सकता है यहाँ से, ये भी न्यूट्रलाइज हो जाएगा और ये भी न्यूट्रलाइज हो जाएगा। तो इसके बाद हमें मिलेगा फाइनल ये OH यहाँ पर है, इधर है सी एच थ्री, यहाँ पर H, C H two, C H O. तो ये थी अपने पास Aldol रिएक्शन। क्या बनता है इसमें, रिक्वायरमेंट किस चीज की होती है वो देखते हैं। तो ये अपना कार्बोनिल कार्बन, ये अल्फा कार्बन और ये बीटा कार्बन, बीटा कार्बन लगा हुआ है OH ग्रुप, तो इसका नाम हो गया beta hydroxy, beta hydroxy carbonyl compound. अब ये कीटोन भी हो सकता है और अपना एल्डिहाइड भी हो सकता है carbonyl compound. So in case of aldol reaction हमें ये मिलने वाला है beta hydroxy carbonyl compound, aldehyde भी हो सकता है और अपना कीटोन भी हो सकता है। वापस देखो इसको ध्यान से, अगर हमें करवानी है Aldol रिएक्शन क्या चाहिए होगा हमें, लास्ट में तो मिल जाएगा बीटा हाइड्रोक्सी कार्बोनिल कंपाउंड। इसके बाद ध्यान से समझना, बेस तो चाहिए ही होगा क्योंकि हमें इनोलेट बनाना है, और यहाँ पे क्या चाहिए हमें, कोई ऐसा कार्बोनिल कंपाउंड चाहिए जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट हो, है ना। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको ये बोल दूं, ये है सपोज, ये यहाँ पे लगा हुआ है C H three C H three, तो इसमें अगर आप बेस ऐड भी करवा दोगे तो ये रिएक्शन नहीं दे पाएगा क्योंकि इसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। इसके नेक्स्ट वाले कार्बन क्या अल्फा कार्बन, इसके ऊपर हाइड्रोजन होना चाहिए क्योंकि यही एसिडिक होता है, यही निकलेगा क्योंकि वो कॉन्जुगेशन में जा रहा है लास्ट में, है ना। तो इस वाले केस में हमारे पास एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है। सो मेन रिक्वायरमेंट ये है कि अगर हमें करवानी है Aldol रिएक्शन तो पहले हमें चाहिए alpha hydrogen containing carbonyl compound, ऐसा कार्बोनिल कंपाउंड जिसमें अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट हो, तो बस इसकी रिक्वायरमेंट है। अब एक चीज देखो, अगर हमारे पास कोई ऐसा सबस्ट्रेट है जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन है तो वो तो खुद से ही रिएक्शन कर लेगा, है ना। ये तो हमारे पास खुद से रिएक्शन कर ली इसने। हम चाहते हैं किसी और के साथ रिएक्शन हो, तो क्या करना पड़ेगा, एक चीज देखो, एक और एग्जांपल देखते हैं। जैसे सपोज मैंने कुछ ऐसा लिखा आर सी एच ओ, आर यहाँ पे कोई ऐसा ग्रुप है जिसके पास अल्फा एच प्रेजेंट नहीं है, और फिर हमने ऐड करवा दिया ये अपना C H three C H O ऐसे, इसमें हमने ऐड कर दिया कोई भी बेस, कोई भी बेस है ना, क्या करेगा ये, अब इस वाले बेस के पास कोई ऑप्शन नहीं है, इसको यहीं से मिलने वाला है एच, इसके पास तो अल्फा एच है नहीं, तो यहाँ से निकालेगा ये, इसको बनाएगा सी एच टू माइनस और फिर अपना ये कॉन्जुगेशन में दिखा के इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना देना। लास्ट में क्या होगा, इसके ऊपर अटैक मारेगा, यहाँ पे क्या मिलेगा फाइनल हमें, जैसे पहले मिला था वैसे ही यहाँ पर OH मिलेगा, H इसके पास है, C H two C H O. तो ऐसे करके हमने क्या करा है, जो वो खुद के रिएक्शन कर रहा था उसको हमने स्टॉप कर दिया। तो हम ऐसे कर सकते हैं कि कुछ ऐसा साथ में ले ले, कोई ऐसा कंपोनेंट जिसमें अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट ना हो, ठीक है। तो ये थी अपने पास सिंपल सी Aldol रिएक्शन। इसमें ज्यादा पढ़ने की नीड है नहीं, ये सब हम पहले से भी करते आ ही रहे हैं, कुछ नया तो है नहीं। अगर हमने इनोलेट पढ़ लिया, समझ लो हमें एल्डोल तो आ गई। अब ना एल्डोल जैसी दिखने वाली बहुत सारी रिएक्शन है जिसका अगर आपको नाम नहीं भी पता होगा तो भी आप खुद से कर लोगे। फॉर एग्जाम्पल ये कहने के लिए है तो Aldol रिएक्शन, और हमने अभी क्लास में नाम इसका बोला है पहली बार carruthers series में ये Aldol रिएक्शन है, लेकिन अगर मैं आपको नहीं भी बता दी कि Aldol रिएक्शन है तो भी इस रिएक्शन को बहुत आराम से कर लेते है ना। और आज की क्लास की जितनी भी रिएक्शंस हैं सबका बहुत आराम से कर लोगे। फॉर एग्जाम्पल एक तो ये है, आगे देखो आप ये भी कर लोगे। इनफैक्ट ये तो हम पहले ही करके आए हैं, सिर्फ ये वाला स्टेप नया ऐड हुआ है, कर लेंगे आराम से। ऐसे ही ये भी करवा सकते हैं, ये Claisen condensation, Knoevenagel condensation. अगर आपको नाम नहीं भी पता होगा फिर भी आप वही करवाओगे जो हम अभी करने वाले हैं इसमें। ऐसे फिर अपने पास लास्ट ये आने वाला है, तो भी जल्दी से ये सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि लास्ट में ना जितना मर्जी पढ़ लो, जितनी थियरी पढ़ लो, कुछ भी कर लो, लास्ट में एग्जाम में जाके क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं, इसलिए मेन फोकस लिखने के ऊपर नहीं, क्वेश्चन सॉल्व करने के ऊपर। तो चलो जल्दी से करो। एलडीए है कहाँ से करेगा, लो टेम्परेचर भी कहाँ से करेगा, काइनेटिक प्रोडक्ट बनाएगा, काइनेटिक यानी कि यहाँ से निकालेगा, यहाँ से प्रोटॉन निकलने वाला है। तो हमने ऐसे रिएक्शन बहुत बार करी है, तो ये माइनस आ गया, यहाँ पर आया ये। दिखाऊं कॉन्जुगेशन में, नीड नहीं है ना, हम हमेशा दिखाते हैं, यहीं छोड़ देते हैं। इसके बाद क्या कर सकते हैं, इसमें ऐड करवाया गया है ये एल्डिहाइड, ये है ना, तो क्या करेगा यहाँ पर, ये इसको दिखा सकते हो वैसे, या फिर हमने डायरेक्टली ऐसे दिखाया, अटैक इसके ऊपर, क्या मिलेगा, सी एच टू, यहाँ पर ओ माइनस, एक एच लगा हुआ है और ये प्रोपाइल ग्रुप। लास्ट टाइम क्या कर रखा है, हाइड्रोलिसिस, जो कि इसको क्या करेगा यहाँ पे OH कर देगा, बस। अब ना एक चीज देखो, वैसे तो इसको मैं यहाँ पे स्टॉप कर सकती हूँ, लेकिन ध्यान रखना अगर हम बात करें किसी कंपेटिटिव एग्जाम की, नेट गेट जैम कुछ भी हो, उस वाले केस में ना आप एक बार ना ऑप्शंस पक्का चेक कर लेंगे, क्योंकि देखो एच थ्री ओ प्लस से हाइड्रोलिसिस हो गया, यहाँ तक हम मान सकते हैं। अब ना यहाँ पे हीटिंग दिखाया तो नहीं है, लेकिन फिर भी क्या हो सकता है कि हीटिंग दिखाए बिना भी हो सकता है एग्जामिनर ऑप्शन आपको कुछ ऐसे दे कि जहाँ पे आपको ये मिले ही ना। हो सकता है यहाँ पे वो डिहाइड्रेशन करवा दें इसका। डिहाइड्रेशन क्या होता है? डिहाइड्रेशन होता है लॉस ऑफ वाटर, तो यहाँ पर डिहाइड्रेशन हो सकता है। तो मैं ये नहीं बोल रही कि आपको हर केस में करवाना ही है, लेकिन एक बार ना ऑप्शंस को पक्का चेक कर लेना, आंसर को यहाँ पे स्टॉप किया गया है या फिर ये ऑप्शन में ही नहीं है। हो सकता है यहाँ से वो हाइड्रोलिसिस करवा दें, क्योंकि देखो एच थ्री ओ प्लस लिखा हुआ है, हमने एच लगाया यहाँ पर, एच थ्री ओ प्लस के बाद एस प्लस एच प्लस तो है ही ना, वो इसको प्रोटोनेट कर सकता है यहाँ से और बहुत आराम से वाटर निकलेगा इवन मैकेनिज्म को फॉलो करते हुए। तो लास्ट में हमें ये मिलेगा। तो ऐसे वाले केस में आप ध्यान रखेंगे कि एक बार ऑप्शंस को पक्का देख लेंगे, ठीक है। प्रोपाइल ग्रुप लगा दिया हमने, डिपेंड करता है ऑप्शंस कैसे हैं, ठीक है। ओके, आगे चलते हैं। अब आए यहाँ पर, कहने के लिए इसका नाम है मुगियामा Aldol रिएक्शन, लेकिन हमें आता ही है, बिना नाम के भी पता है। कैसे करेंगे? बेस ऐड करवाया गया है, क्या करेगा ये बेस, कौन सा बनाएगा? दो ऑप्शन इसके पास है, या तो यहां से निकाल लेगा H या फिर इन दोनों में से किसी एक को निकाल लेगा। लेकिन ये तो बनाता है थर्मोडायनामिक प्रोडक्ट, यानी कि ये वाला H plus निकाल के खुश रहेगा, तो इसको हमने निकाल दिया यहाँ से। इधर माइनस आया, उसको हमने माइनस आया, उसको हम ऐसे भी दिखा सकते हैं, ऐसे। ये तो हमने पहले किया हुआ है, है ना, नया नहीं है हमारे लिए। इसके बाद देखो, मैंने आपको बोला था जहां पर भी दिख जाए सिलिकॉन और ऑक्सीजन एक ही क्वेश्चन में, तो चाहे वो एक स्टेप पे ही क्यों ना हो, बट उनका बॉन्ड तो पक्का बनने वाला है। सिलिकॉन के पास है एम्प्टी डी ऑर्बिटल, इसके पास है इलेक्ट्रॉन्स, डाल देगा इसके अंदर, है ना, और यहां से सी एल माइनस बाहर, तो क्या मिलेगा हमें, O S I M E three, ऐसे। मैं ना एकदम एक एक स्टेप नहीं लिख रही हूँ यहाँ पर, रीजन ये है कि ये हम पहले पढ़ चुके हैं सब कुछ, है ना, तो बार बार हर क्लास में लिखने का कोई नीड नहीं है, हमें सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो अपना ये हो गया ए, ये ए बन गया। अब इसमें ऐड करवा रखा है पी एच सी एच ओ, यानी कि बेंजल्डिहाइड, ये है। एक चीज देखो यहाँ पर ना T I C L four add किया गया है, क्या है ये? लुईस एसिड है, लुईस एसिड है। और ये अपने पास ये तो सॉल्वेंट है, डाइक्लोरोमीथेन है ना, सॉल्वेंट है ये तो। अब देखो यहाँ पे लुईस एसिड का काम क्या है, एक चीज देखना, अपने पास जो यहाँ पे ऑक्सीजन का और सिलिकॉन का बॉन्ड है वो काफी स्ट्रॉन्ग होता है। रीजन क्या है उसका, हमने पहले भी देखा है ये तो, इसके पास लोन पेयर है, इसके पास डी ऑर्बिटल है, लोन पेयर जाएँगे डी ऑर्बिटल में, उसकी वजह से स्टेबल बॉन्ड बन रहा है। अब ना ये ऐड करवाया गया है लुईस एसिड, ताकि क्या होगा यहाँ पे जो ये वाली ऑक्सीजन है ये अपने लोन पेयर दे दे किसको, लुईस एसिड को, ऐसे। इससे क्या होगा, इससे होगा ये कि इस वाले कार्बन की इलेक्ट्रोफिलिसिटी इंक्रीज कर जाएगी, इलेक्ट्रोफिलिसिटी इंक्रीज कर जाएगी तो रिएक्शन फास्ट होगी, ठीक है। तो जब हमारे पास जनरली ऐसे बनता है ना, ये वाला बनता है अपने पास, तो उस वाले केस में जनरली आपको देखने को मिलता है कि जो हमारे पास कार्बोनिल कंपाउंड है उसके साथ में लुईस एसिड ऐड कर देते हैं। उसका एक ही रीजन होता है कि यहाँ पर जो हमारे पास ये वाली कार्बन है इसकी इलेक्ट्रोफिलिसिटी को हमें इंक्रीज करना है, सही है, ओके। तो अब देखो कैसे करवाएँगे रिएक्शन, हमने इसको ब्रेक करवाया, ये यहाँ पर और ये यहाँ पर, तो क्या मिलेगा लास्ट में, यहाँ लिख देती हूँ मैं, ये तो हो गया डबल बॉन्ड ओ, इसके ऊपर लगा हुआ एक मिथाइल ग्रुप, इसने अटैक करा इस वाले कार्बन पे, इस पे हो गया ओ माइनस, एक लगा हुआ है एच और एक लगा हुआ है पी एच। ओ माइनस का वर्कअप करवाने के बाद ओ एच बन जाएगा और ये आ जाएगा हमारा फाइनल आंसर। इसमें ना हम स्टीरियो केमिस्ट्री बता सकते हैं क्योंकि हमारे पास क्या है, ये, ये भी एक एसिमेट्रिक सेंटर है और ये भी एक एसिमेट्रिक सेंटर है। अब Aldol रिएक्शन में स्टीरियो केमिस्ट्री कैसे देखते हैं वो हम सीखेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो नेक्स्ट क्लास आज वाली क्लास से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, उसको स्किप नहीं करना है, सही है। तो वहाँ पर हम सीखेंगे स्टीरियो केमिस्ट्री कैसे देखते हैं Aldol रिएक्शन में। अब आते हैं यहाँ पर, ऐसे वाले क्वेश्चंस आपको नेक्स्ट क्लास में काफ़ी देखने को मिलेंगे, तो इसको ध्यान से देखना। सबसे पहले देखो, ये तो अपने पास क्या है, डाई इथाइल ईथर, यानी कि सॉल्वेंट है, यानी कि सॉल्वेंट है। ये अपने पास टर्शरी अमीन यानी कि बेस है, है ना। ओके, तो सबसे पहले अगर ये बेस है जो कि है ये, तो क्या करेगा ये यहाँ से एक प्रोटॉन निकाल देगा। क्या बनेगा प्रोटॉन निकालने के बाद? सी एच टू माइनस, है ना। इसी को मैं ऐसे भी दिखा सकती हूँ, ओ माइनस आया यहाँ पर और ये अपना सी एच टू, ठीक है। आगे देखो, ऐसे करने के बाद अब अपने पास ऐड करवाया गया, ध्यान से देखना, बोरोन है, इस पे लगे हुए हैं दो आर ग्रुप, सॉरी दो आर डबल डैश वाले ग्रुप ऐसे, है ना, और एक इसके पास लगा हुआ है ओ टी एफ जो कि एक अच्छा लिविंग ग्रुप है। एक चीज देखो, जो बोरोन है इसके सराउंडिंग में अभी तक सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं, है ना, इसका ऑक्टेट कंप्लीट है नहीं, इसको दो और चाहिए। तो बात यह है इसके पास एक पी ऑर्बिटल अभी एम्प्टी पड़ा हुआ है, यानी कि ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकता है। ऑक्सीजन ने अपने इलेक्ट्रॉन्स इसको दे दिए, इसके पास कमी थी, इसके पास चार्ज था, दोनों का काम चल जाएगा। तो यहाँ पर हुआ ये कि यहाँ बन गया ओ, बी पे आया माइनस चार्ज क्योंकि इसके पास चार ग्रुप लग चुके हैं। अभी देखो इसने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करे हैं। अब चाहता तो ये भी है अपने उसको अपने चार्ज को खत्म करवाना, कैसे करवा सकता है? क्योंकि ओ टी एफ एक अच्छा लिविंग ग्रुप है, यहां से गया बाहर और चार्ज हो गया न्यूट्रलाइज, तो हमें ये मिला। इस पे लगे हमें दो डबल डैश है ये, ये लगे हुए हैं, और फिर अपना सी एच टू है। तो ये तो काम करवा दिया हमने स्टार्टिंग के इनको यूज करके। अब क्या है, अब ऐड करवाया गया आर डैश सी एच ओ, अब तो हम कर ही लेंगे आर डैश सी एच ओ, और इसके बाद वर्कअप करवाया गया है, क्या होगा इस पे अटैक क्या बन जाएगा, ओ माइनस, एक एच है, C H two C O R, workup है तो हमने एसिडिक वर्कअप करवा के अपना ये कर दिया, तो ये मिलेगा हमें फाइनल प्रोडक्ट। सही है, ऐसे हम कर सकते हैं। और ऐसे वाले क्वेश्चंस ना, अब देखो ये तो होने वाला है नहीं कि इस वाले क्वेश्चन को टू मार्क्स में पूछ लिया, फोर मार्क्स में पूछ लिया, ऐसा होगा ही नहीं। क्या करेंगे वो, इसी चीज को ना एक ही स्टेप में करवा के यहाँ पे ए बनाएंगे और फिर कुछ इसमें ऐड करवा के बी बनाएंगे और आपसे पूछेंगे बी कौन सा है। ऑर्गेनिक में नेट गेट में हमेशा ऐसे ही होता है, आपसे दो तीन स्टेप में करवाते हैं, तो जिसको इनोलेट नहीं आता वो ये कैसे, कैसे करेगा बताओ। और मान लो इसके बाद डाल दिया, लेट से क्या डाल सकते हैं इसके बाद, मान लो ये डाल दिया एम एन ओ टू, है ना, तो क्या करवाओगे, एम एन ओ टू क्या करेगा यहाँ पे, ये हमने रिएजेंट्स में पढ़ा था, वैसे क्या करता है ये, लेकिन यहाँ नहीं करेगा, हटा दो ये। वैसे एम एन ओ टू क्या करता है, इसका काम होता है जनरली स्पेसिफिकली हमारे पास जो बेंजाइलिक या फिर अलाइलिक जो अल्कोहल्स होते हैं उनका ये ऑक्सीडेशन करता है, उनका ये ऑक्सीडेशन करता है। अब यहाँ पर क्योंकि अलाइलिक और बेंजाइलिक नहीं है तो अगर हमने ऐड करवा भी दिया तो भी करे तो ऑक्सीडेशन ही सही वो है ना, तो इसका ऑक्सीडेशन क्या बनाएगा इसको, I dash C double bond O C H two, ये तो ऐसे हो सकता है। ऑर्गेनिक में हम इसलिए फंसते हैं क्वेश्चंस में क्योंकि ना काफी सारे कॉन्सेप्ट ना एक साथ जोड़ के पूछ लेते हैं, तो अगर एक भी कॉन्सेप्ट नहीं आया गया क्वेश्चन। तो ध्यान रखना होता है अगर पढ़ रहे हैं ना ऑर्गेनिक को तो अच्छे से पढ़ेंगे, ऐसा ना हो कि क्वेश्चन जैसे मान लो आपने पेरिसाइक्लिक पढ़ लिया, ठीक है, अब पेरिसाइक्लिक तो आता है पूरा, रिएजेंट्स नहीं पढ़े तो पक्का फंसोगे, किसी न किसी में पक्का फंस जाओगे। ऐसा तो होगा नहीं डायरेक्टली क्वेश्चन पेरिसाइक्लिक से आ गया, ऐसा नहीं कोई कभी नहीं आता, आ जाता है कोई कोई क्वेश्चन फंस जाएगा सिंपल पेरिसाइक्लिक से भी, बट कभी कभी ऐसा होता है कि रिएजेंट डाल देंगे उसमें और घुमा देंगे फिर उसी क्वेश्चन को। फिर आता है यहाँ पर क्लेजन कंडेंसेशन। अब देखो मैंने आपको बोला था कि हमें नाम पता हो ना पता हो कुछ फर्क नहीं पड़ता, तो हाँ फर्क नहीं पड़ता एग्जाम्स के लिए जहाँ पे आपको एमसीक्यू करने हैं सॉल्व, लेकिन अगर आपको नाम एक्चुअली नहीं पता तो अगर कोई आपका वाइवा ले रहा है और आपसे पूछ ले क्लेजन कंडेंसेशन क्या होता है, फिर फंसोगे बुरे वाले कि नहीं पता क्या होता है, बट हाँ अगर ये रिएक्शन लिख देंगे तो ये हमें आती है। ऐसा ना सीन हुआ हो रखा है मेरे साथ खुद भी, जब हम एमएससी में थे तो ना हमारा वाइवा चल रहा था, प्रैक्टिकल का फाइनल प्रैक्टिकल था, उसका वाइवा चल रहा था, तो अ, सर ने पूछा स्टार्टिंग से, स्टार्टिंग वाले रोल नंबर से क्लेजन कंडेंसेशन क्या होता है, तो वही होता है, सबको रिएक्शन आती है बट नाम भूल गए, नहीं पता था। ऐसे करके सेकंड वाला जो गया देने के लिए, वाइवा देने के लिए गया, उससे पूछा, उसको भी ना, ऐसे करके ना पूरी क्लास में फैल गया क्लेजन कंडेंसेशन क्या होता है, क्लेजन क्या होता है। तो फिर जाके सब गूगल कर रहे हैं क्योंकि किसी को भी नहीं आता था। ऐसे हो गया कि क्लेजन करके मतलब ऐसा हो गया कि पता नहीं कौन सा रिएक्शन है, बहुत टाइम पहले पढ़ा था, भूल भूल गए हैं, और देखने के बाद अच्छा ये होता है क्या, फिर सबको आता है। तो मेन पॉइंट होता है रिएक्शन आनी चाहिए। एग्जाम्स में बहुत अच्छी बात होती है, क्वेश्चन आराम से करके आएँगे, पता भी नहीं चलेगा क्लेजन पूछी हुई थी, लेकिन अगर वाइवा कुछ हो रहा है फिर फंस जाएँगे। तो नाम बस एक बार देख लो ऐसे ही। ओके, बेस ऐड कर रखा है, है ना, क्या करेगा, हमें दिख ही रहा है वैसे भी यहाँ पे दो एच लगे हुए हैं, एक को निकालेगा बेस, है ना, निकालते ही बनेगा माइनस। इसके बाद एट मैक्स ये करके दिखा दोगे, आर लगा दिया हमने, ये बन गया, ये ओ माइनस बन गया और ये बना ओ ए टी, ये है ना। इसके बाद क्या करेंगे, कुछ और नहीं है, यहाँ पे क्या होगा, सेल्फ कंडेंसेशन, फिर से ये अपने ही जैसे मॉलिक्यूल तो उसके पास होंगे रिएक्शन मीडियम में, है ना, तो उस पर अटैक करेगा।
वापस लिखो इसको आर एस्टर वापस से, और ये डबल बॉन्ड ओ, और फिर ऐसे क्या करेंगे, बहुत सिंपल रिएक्शन बहुत बार करते हैं हम तो। ये ऐसे कार्बन पे अटैक करवानी है, करवा देंगे ऐसे करके, इसको ले आएंगे वापस, सही है। तो ये बनेगा सी ओ ओ ई टी, मैं यहाँ से स्टार्ट कर रही हूँ, C O O E T, then ये कार्बन, इस पे लगा हुआ एक आर ग्रुप, इसने अटैक करा इस वाले कार्बन पे जिस पे लगा हुआ है माइनस, मतलब ओ माइनस हो गया, एक लगा हुआ है ओ ई टी, और फिर लगा हुआ है C H two R. Next step में ओ ई टी तो अच्छा लिविंग ग्रुप होता है, निकाल दो इसको यहाँ से, ये निकलेगा और यहाँ से ये बाहर ये आ जाएगा, ऐसे करके निकाल सकते हैं। वैसे इथेनॉल ज़्यादा अच्छा लिविंग ग्रुप होता है, लेकिन यहाँ पर हम ऐसे निकाल सकते हैं इसको, तो ये अभी ऐसे होगा, ये हो गया double bond O C H two and then R, ये बन जाएगा आपका फाइनल प्रोडक्ट। सही है इतना? ओके, तो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि ये किस तरह की रिएक्शन है, ध्यान से बताना। मान लो मैंने आपसे पूछी, मुझे बता दो क्लेशन कंडेंसेशन क्या होता है, आपने ली थी रिएक्शन। अब अगर आपसे कोई पूछे जो ये वाला स्टेप हमने करा है, ये यहाँ से मिला के जो आपने ये बनाया है, ये किस तरह की रिएक्शन है, ओवरऑल रिएक्शन बताना कैसी है। तो देखो वैसे तो हमने यहाँ पर एडिशन करवाया है, वैसे तो एडिशन हुआ है यहाँ पर, लेकिन अगर आप इसको कंपेयर करोगे इससे तो क्या हुआ, देखो हमारे पास ये था सबस्ट्रेट, इसके रिएक्शन इसके साथ देखो लास्ट में एडिशन जैसा दिख रहा है। एडिशन में क्या होता है, एक नया ग्रुप आके ऐड हो जाता है, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, ओ ई टी बाहर चला गया है। तो कैसा लग रहा है ये ओवरऑल रिएक्शन? आर देखो R C H two C O, R C H two C O, यहाँ पे तो ऐसे कैसे है ये जो ये वाला ग्रुप है, अगर हम देखो तो क्या लग रहा है हमें, ओ ई टी को इसने रिप्लेस कर लिया या इसने सब्सटीट्यूट कर लिया, तो ये बेसिकली ऐसे लग रहा है हमारे पास सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है। ये तो सब्सटीट्यूशन हो गया। तो मेन पॉइंट क्या होता है, अगर हमारे पास कार्बोनिल के साथ कोई ऐसा ग्रुप लगा हो जो निकल सकता है तो उस वाले केस में सब्सटीट्यूशन होगी, और अगर नहीं है ऐसा तो फिर अपना एडिशन होना ही है। सही है, आगे चलते हैं। अब आए यहाँ पर, नाम नहीं पता हो चल जाएगा अभी। पिरीडीन है, क्या करेगा, बेस तो है, ये है लुईस एसिड, है ना। तो बेस क्या करने वाला है पहले तो बताओ, इसके बेस के पास ना दो तीन ऑप्शंस हैं, या तो इन दोनों में से किसी को निकाले, या इन दोनों में से किसी को निकाले, या फिर इनमें से। ये चारों तो एक ही जैसे हैं, किसी को भी निकालो एक ही बात हो गई। तो हमें डिसाइड सिर्फ ये करना है कि इनमें से कोई निकलेगा या फिर इनमें से कोई निकलेगा, कैसे डिसाइड करेंगे। अब यहाँ पर क्या होने वाला है, यहाँ पे जो बनेगा carbon ion that will be more stable, यहाँ पे भी डिलोकलाइज होगा, इस पे भी होगा, तो यहाँ से निकालेंगे।
हमने यहाँ से निकाल दिया, ठीक है, माइनस बना दिया। अब नेक्स्ट स्टेप में, नेक्स्ट स्टेप में ये लुईस एसिड क्यों ऐड करवाई गई है, फिर से वही, इसकी हमें न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ानी है, सॉरी इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ानी है, नॉट न्यूक्लियोफिलिसिटी, इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ानी है। ये टी आई सी एल फोर, इस पे आया प्लस। नेक्स्ट स्टेप में ये ऐसे और ये ऐसे, क्या बनेगा, ये तो हो गया ओ माइनस, इस पे आके लगे ये वाली कार्बन और इस पे अपने पास ये सिक्स मेंबर रिंग बनाओ ऐसे, डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर भी डबल बॉन्ड ओ, इतना ठीक है। पिरीडीन था ऐसे करके ना, तो पिरीडीन ने क्या करा, H प्लस निकाला था ना वहां, वहां से, ऐसे बना दिया हमने। क्या होगा नेक्स्ट स्टेप में, H प्लस निकलेगा, ये ले लेगा ताकि हमारा बेस भी न्यूट्रलाइज हो और ये भी ऐसे बने, इतना ठीक है। अभी क्या होता है, जो हमारे पास ये नो इवेंगल रिएक्शन है या कंडेंसेशन है, इसमें लास्ट में लॉस होता ही है वाटर का। तो यहाँ पर H लगा हुआ है, यहाँ पे होगा डिहाइड्रेशन यानी कि लॉस ऑफ वाटर, और ड्राइविंग फोर्स क्या है, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड बनेगा, तो हमें लास्ट में ये मिलेगा। डबल बॉन्ड लगाया ऐसे, डबल बॉन्ड ओ और ये भी डबल बॉन्ड ओ, और ये हो गया आपका फाइनल प्रोडक्ट, ठीक है। अब आते हैं अपनी आज की क्लास के मेन रिएक्शन पे। इससे ना अभी रिसेंटली क्वेश्चन पूछा गया था जून 2019 में। तो पहले तो उसका नाम लिख लो अच्छा सा सुंदर सा जो लिखा हुआ है ये। इसके बाद दो चीजें हैं, एक तो ये आपने खुद देखा होगा सी एस आई आर नेट में ना ऐसे बाईसाइक्लिक कंपाउंड्स की नोमेनक्लेचर पूछते हैं, और मैंने इससे रिलेटेड कि नोमेनक्लेचर हम कैसे देखते हैं, ये कैसे आया है, इससे रिलेटेड इसका नाम कैसे आया है, ये एक वीडियो बनाई थी रैंक बूस्टर सीरीज में, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से चेक कर लेना। अब इसको ऐसे, उसका नाम क्या है, ये कैसे आया, आप वो वीडियो देखो, आपको समझ में आएगा, आप खुद से ले लोगे वाला नाम, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन पे। तो इस वाले केस में जो अपने पास आई है बेलिस हिलमन रिएक्शन, इसका नाम होता है डैपको, और डैपको की फुल फॉर्म मेरे पास यहाँ पे लिखी हुई है। इसके नाइस रिएक्शन में दो काम हैं, एक तो ये comparatively less basic, less basic and more nucleophilic, more nucleophilic, और अच्छा लिविंग ग्रुप भी होता है, good leaving group, good leaving group. इसकी जो ये तीन प्रॉपर्टीज हैं, एक और लिखो, इस रिएक्शन में ये काम कर रहा होता है एज अ कैटलिस्ट। कैटलिस्ट मैंने कैसे बोला वो हम भी अब चेक करेंगे, कैटलिस्ट कैसे बोल दिया हमने वो देखेंगे, और ये लेस बेसिक क्यों है वो भी अभी चेक करना है। और फिर इस रिएक्शन में इसके दो काम होने वाले हैं, एक तो ये अच्छा लिविंग ग्रुप है यानी कि लास्ट में निकल जाएगा, और एक ये न्यूक्लियोफिलिक ज्यादा है बेसिक के कंपैरिजन में। तो स्टार्ट करते हैं इसको वन बाय वन देखना। सबसे पहले बेसिक कम क्यों है, तो अगर मैं आपको ये बोल दूं कि इन दोनों ना कंपेयर करो, एक तो अपना ये है डेबको और एक मान लो हमने ये लिखा है ये, इन दोनों में से ज्यादा बेसिक कौन सा होगा कैसे बताओगे, कैसे देख सकते हैं हम? यहाँ पर देखो बाकी सब कुछ तो सेम ही है, डिफरेंस किसका है, यहाँ पर कार्बन है और यहाँ पर नाइट्रोजन है, और हमें ये पता है कि जो नाइट्रोजन होता है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ कार्बन से, है ना। तो क्या करने वाला है ये, इसमें ये अपने इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करेगा, इसमें मान लो हमने ये करना है ये कर रहा है, कंपेयर कर रहे हैं हम, तो यहाँ पर क्योंकि नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो वो तो पुल करने वाले इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी साइड, मतलब माइनस आई लगाएगा, और माइनस आई लगाने की वजह से क्या होता है, बेसिसिटी डिक्रीज करती है, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी तो बस बेसिसिटी डिक्रीज कर गई। अब ये ना अच्छा न्यूक्लियोफाइल है, तो क्या करने वाला है यहाँ पर, एक चीज और देखो, हमेशा ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको यही लिखा हुआ मिलेगा, ध्यान रखना। इसको मैं ऐसे कर सकती हूँ, या मान लेते हैं वाई, मान लो हमने वाई लिखा, इस वाले केस में वाई के अपने पास ऑक्सीजन है, यानी कि ऐसा ग्रुप है ये, है ना, ऑक्सीजन लगा हुआ है, लेकिन हमेशा आपको एल्डिहाइड मिलेगा ऐसा नहीं है, यहाँ पर कुछ और भी हो सकता है। मान लो मैं कुछ ऐसे लिख दूं तो यहाँ पर भी रिएक्शन होगी, ठीक है। तो डबल बॉन्ड के साथ यहाँ पर कोई ग्रुप होगा, मान लो ऑक्सीजन हो सकता है या तो, या फिर ऐसा कुछ भी होगा तो भी रिएक्शन हो जाएगी। एक तो हमें ये चाहिए होगा, डेप को देख के आप पहचान ही जाओगे कि ये वाली रिएक्शन है, बेलिस हिलमैन रिएक्शन है। और फिर यहाँ पर क्या होता है, इसको भी हम जनरलाइज कर सकते हैं, डबल बॉन्ड लगाया, यहाँ पर लगा होगा कोई ना कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, तो ऐसा कहीं पे ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट केसेस में यही होने वाला है, हमेशा आपको एस्टर मिलेगा ऐसा नहीं है। हो सकता है यहाँ पर लेट से हमने लगा दिया कीटोन लगा दिया सपोज, ये भी तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप ही है। या फिर हो सकता है कि मैं क्या लगाऊं यहाँ पर, लेट से हमने लगाया कोई भी एस्टर लगा दिया, कीटोन हो गया, एल्डिहाइड लगा सकते हो, सीएन लगा दो, ये भी तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ही है।
तो कोई ना कोई यहाँ पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होना चाहिए। तो अगर आपको ऐसा सेटअप दिखे कि एक तो कुछ ऐसा है और एक कुछ ये है, डेप को डाल रखा है, उठा के बेलिस हिलमन रिएक्शन करवा देना, सही है। चलो हटाते हैं इसको। अच्छा, अब ना एक क्वेश्चन है, अगर मैं आपको ये कहूं कि यहां पर डेपको के प्लेस पे, क्योंकि हमने काफी सारा पढ़ लिया इस चैप्टर में अभी ना, अगर मैं आपको ये बोलूं कि डेपको के प्लेस पे लेट्स से मैंने कोई बेस डाल दिया, फॉर एग्जांपल हमने डाल दिया एलडीए डाल दिया सपोज, है ना, और यहां मैंने लिख दिया C H three C H O, ये कर दिया। अगर यहाँ पे डेपको के प्लेस पे एलडीए होता क्या करते आप? फिर हम ये करवाते कि यहां से निकालेंगे पहले तो प्रोटॉन, ठीक बात है, यहां बनाएंगे सी एच टू माइनस और फिर क्या करवाएंगे ऐसे करके कॉन्जुगेट एडिशन। मेन पॉइंट क्या है, अगर हमारे पास सबस्ट्रेट सेम है लेकिन डेपको के प्लेस पे कोई बेस होता तो वो तो करवा देता कौन सी रिएक्शन, माइकल एडिशन, तो उस वाले केस में माइकल एडिशन हो जाती। इसी वजह से हम कोई स्ट्रॉन्ग बेस यूज नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें माइकल एडिशन करवानी ही नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पे एलडीए बीटा लिथियम मतलब ऐसा कोई बेस यूज नहीं कर रहे, हमने कुछ ऐसा उठाया है जिसका बेसिक कैरेक्टर कम है और वो एक कंपैरेटिवली बेटर न्यूक्लियोफाइल है। एक अच्छा बेस होने से पहले वो एक अच्छा न्यूक्लियोफाइल है, तो इसलिए हमने इसको ये लिया है क्योंकि हमें माइकल एडिशन नहीं चाहिए। चलो वापस आते हैं रिएक्शन पे, ताकि आपको डिफरेंस समझ में आए, इसलिए मैंने आपको बताया था ये। अब आते हैं यहाँ पर, ये है। तो अब जो अपना ये डेपको है ये एक क्या है, अच्छा न्यूक्लियोफाइल है। अब न्यूक्लियोफाइल में और बेस में डिफरेंस क्या होता है, बेस अटैक करता है हाइड्रोजन के ऊपर और न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है हाइड्रोजन को छोड़ के किसी के ऊपर भी कर देगा, कार्बन हो सकती है, सिलिकॉन, कुछ भी हो सकता है, मतलब हाइड्रोजन के अलावा कुछ भी चलेगा। तो ऐसे करवाया हमने, इसने अटैक करा यहाँ पर इस वाली कार्बन पे, क्या बनेगा, ये ऐसे हो गया है ओ माइनस ओ ई टी, और यहाँ पर आके लगेगा अपना ये डेपको, एक सेकेंड, इस कार्बन से आके लगेगा अपना ये, मैं ना वापस नहीं बना रही इसको, या तो बना देती हूँ, ऐसे बन जाएगा, है ना। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, इधर और ये वापस यहाँ पर, तो देखो क्या मिलेगा, ये हो गया है ओ माइनस, यहाँ पर H, ये अटैच होगा इस वाले कार्बन से, ये कार्बन अटैच है अपने पास एस्टर वाले ग्रुप से, और फिर इसके ऊपर लगे हुए कार्बन, इससे लगा हुआ अपना डेपको वाला group, C H two C H two S लगाया हमने, और फिर ये और ये ऐसे, यही है, है ना। अब एक चीज देखो, आगे मैकेनिज्म कैसे होगी वो देखते हैं। अभी यहाँ पर हमारे पास H है एक, है ना, और मैं एक काम कर सकती हूँ कि यहाँ पर इसको इनोलाइज करवा दूं ऐसे, तो बेसिकली ये प्रोटॉन ट्रांसफर है, ये प्रोटॉन ट्रांसफर है। और प्रोटॉन ट्रांसफर वाला स्टेप क्या होता है, जनरली रिवर्सिबल होता है। इनफैक्ट मैक्सिमम केसेस में या क्या हमेशा ही ऐसा होता है कि जब भी कोई प्रोटॉन ट्रांसफर है तो वो वो स्टेप कैसा होता है, वो स्टेप होता है रिवर्सिबल, वो स्टेप होती है रिवर्सिबल। तो हमने क्या करा, यहाँ पे ये बनाया, जो ये H प्लस था इसको इस ऑक्सीजन ने ले लिया, यहाँ पर आया डबल बॉन्ड, ये बन गया है O माइनस ओ ई टी, और फिर बाकी सब कुछ सेम रखो, यहाँ पे ग्रुप लगा हुआ है अपना, ऐसे हमने बना दिया। नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, हमने इसका न्यूक्लियोफाइल वाला काम देख लिया, अभी एक अच्छा लिविंग ग्रुप भी है, तो अच्छा लिविंग ग्रुप होने की वजह से क्या होने वाला है, देखो ये यहाँ, ये यहाँ पर और ये बाहर, तो लास्ट में हमें मिला OH। हम्म, अब ठीक है, एस्टर यहाँ पर है और ये बन गया है डबल बॉन्ड। ये हो जाएगा आपका फाइनल प्रोडक्ट। तो इसी रिएक्शन का एक क्वेश्चन पूछा गया था जून 2019 में, समझ आया? अब देखो, अगर मैं इस ओवरऑल रिएक्शन को एक साथ देखूं अभी, तो क्या दिखेगा हमें? हमें ये समझ में आएगा कि हमने ये डैप को लिया कि आया यहाँ पे अटैच हुआ, इसने पूरी रिएक्शन करवाई और लास्ट में निकल गया। ऐसे वाले को क्या बोलते हैं, ऐसे स्पीशीज को हम कैटलिस्ट बोलते हैं। क्या काम होता है कैटलिस्ट का? रिएक्शन को फास्ट करेगा और लास्ट में निकल जाएगा, उसको कुछ फर्क पड़ने वाला होता नहीं है, है ना। तो यहाँ पर ये अपने पास कैटलिस्ट के जैसे काम कर रहा है, इसी वजह से इसका हम स्मॉल अमाउंट यूज करते हैं, बहुत ही कम अमाउंट यूज करते हैं इस वाले रिएक्शन में डेपको का। उसके दो रीजन है, एक तो ये कि अगर ज़्यादा अमाउंट होगा फिर तो ये हो सकता है यहाँ से प्रोटॉन निकालना स्टार्ट कर दे, जो हम नहीं चाहते, और ऊपर से जब इसको लास्ट में निकलना ही है तो कैटलिस्ट वाला काम कर रहा है तो ज़्यादा अमाउंट ये करेंगे क्या, सही है। तो ऐसे करके हमारा रिएक्शन कंप्लीट होता है। आज की क्लास का सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन यही था। अब नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे स्टीरियो सेलेक्टिव Aldol reaction, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फिलहाल क्लास को यहाँ पे कंप्लीट, यहाँ पे ख़त्म करते हैं। Happy learning.